Dear all friends, new diet system NDS यानी नई भोजन प्रणाली श्री बीवी चौहान साहब द्वारा मार्गदर्शित में मैं PRATIK VYAS आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, Chaitri Navratri 6 April से शुरू हो रही है और वो 14 April को समाप्त होगी। आज के इस video lecture में मैं आपको ये Navratri कैसे सही तरीके से कर सके उसकी संपूर्ण गाइडलाइन दूंगा। दोस्तों, आज 3 April है और आज से ठीक 3 दिन बाद यानी 6 तारीख से ये उपवास का महापर्व शुरू होने जा रहा है। उपवास का मतलब है उप यानी नजदीक रहना, वास मतलब रहना, यानी उपवास के दिनों में परमात्मा के नजदीक रहना। परमात्मा हम सबके शरीर में रहता है, तो उपवास का एक मतलब अपने साथ रहकर अपने अंदर रहते परमात्मा यानी ईश्वर के साथ रहना भी होता है। तो ये 9 दिनों की Navratri में हम सभी लोग एक साथ 2 कार्य करेंगे। पहला, शरीर को कुक फूड, मसालेदार भोजन, मृद भोजन, चिकना और डाइजेशन के हिसाब से भारी भोजन का क्रमशः त्याग करके स्टेप वाइज पहले Natural food यानी कुदरती आहार, फ्रूट्स, उसके बाद Natural juice यानी फलों का रस, बाद में सिर्फ नींबू पानी, बाद में सिर्फ पानी और बाद में सिर्फ हवा यानी निर्जला यानी Air Fasting पे ले जाकर शरीर को पाचन क्रिया के कार्य से मुक्त करके Vital power यानी प्राण शक्ति की मदद से और Sanjivani kriya या Enima की सहाय से अंदर की सालों की छुपी गंदगी, विष द्रव्य और टॉक्सिन्स का नाश करेंगे। हमारी अंदर की सफाई पूरी तरह से हो जाए यह तय करेंगे। और दूसरा, जब हम सात्विक आहार ग्रहण करेंगे, फ्रूट्स, फ्रूट juice, नींबू पानी, द्राक्ष रस, ग्रेप juice या निर्जल उपवास करेंगे, तब प्राण शक्ति यानी Vital power पूर्ण तरह जागृत होगी और अपने आप अंदर से एक आनंद की अनुभूति होगी। हमारा मन और हमारी आत्मा एकाकार होगा, आनंद की अनुभूति होगी, तो हम ध्यान यानी सुमिरन करने के लिए भी तैयार हो जाएंगे। तो शरीर के साथ साथ इन 9 दिनों की Navratri में मन की और आत्मा की भी सफाई हो जाएंगी। तो Navratri के उपवास से शरीर को और मन की दोनों की सफाई और क्लींजिंग होगी।
फ्रेंड्स, उपवास का महत्व हर धर्म में समझाया हुआ है, चाहे हिंदू, चाहे मुस्लिम, चाहे क्रिश्चियन हो या चाहे जैन धर्म हो। सभी धर्म ये मानते हैं कि उपवास मानव शरीर का परमात्मा से जुड़ने का मार्ग है, रास्ता है। हमारे हिंदू धर्म में Navratri को माँ दुर्गा की, माँ शक्ति की, माँ अंबिका की उपासना का पर्व माना जाता है। साल में दो Navratri आती है। पहली Navratri Chaitri Navratri यानी मार्च अप्रैल में, यानी सर्दी खत्म और गर्मी शुरू, इसके बीच में आती है। और दूसरी Navratri जब सितंबर अक्टूबर ये महीने में आती है, कभी-कभी नवंबर में भी आती है। मतलब मानसून खत्म, बारिश खत्म और सर्दी शुरू, इसके बीच में आती है। हमारे धर्म गुरुओं ने इसे ऐसे प्लान किया है कि जब हमारा शरीर एक सीजन से दूसरे सीजन, जैसे सर्दी से गर्मी की ओर या बारिश से सर्दी की ओर जाए, तो ये नौ दिनों के उपवास करके हम माँ दुर्गा या परमात्मा की आराधना करते हुए शरीर में छुपे सारे दोषों, टॉक्सिन्स, कचरा और मन में छुपे सारे द्वेष, ईर्ष्या, कलह, स्ट्रेस को दूर करके एक तंदुरुस्त और खुशहाल जिंदगी की ओर अग्रसर हो सके। तो दोस्तों आइए देखें ये Navratri का उपवास कैसे करेंगे। दोस्तों, कहने के लिए तो Navratri के उपवास नौ दिनों के होते हैं, लेकिन मैं जो प्लान आपको बताने जा रहा हूं उसमें ये पंद्रह दिनों के उपवास होंगे। मतलब दो दिन Navratri से पहले, नौ दिन Navratri के और चार दिन Navratri के बाद में। ऐसा पूरा एक कंप्लीट inside क्लीनिंग का संपूर्ण पैकेज होगा। दोस्तों, उपवास करने तो आसान है, लेकिन जब उपवास छोड़ के हम नॉर्मल फूड पे आते हैं तब बहुत ख्याल रखना होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उपवास तो कोई भी कर सकता है, लेकिन उपवास छोड़ना ये बुद्धिमानी का काम है। जो लोग नए हैं, जिन्हें उपवास का अनुभव नहीं है, जिन्होंने कभी भी रस आहार या juice fast या water fast या एकादशी उपवास या निर्जल उपवास या Air फास्ट नहीं किए, वो कृपया करके ये Navratri के उपवास ना करे। वो लोग सिर्फ फल आहार यानी दो टाइम या तीन टाइम फ्रूट्स या फल खाना, एक या दो समय फ्रूट का juice पीना या नींबू पानी लेना, ऐसे उपवास कर सकते हैं। मेरा ये प्लान और गाइडलाइन जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, वो New Diet system के अनुभवी लोग जो ये प्रथा में एक या दो साल से जुड़े हुए या जो पहले भी छोटी Navratri या छोटा तीन या चार दिन का रसाहार या तीन चार दिन का उपवास कर चुके हैं, ऐसे लोगों के लिए है।
या जिसी को किसी का मार्गदर्शन प्राप्त हो ये Navratri करने के लिए, उनके लिए है जो इसमें थोड़ा आगे एडवांस कर सकते हैं, या फिर जिन्हें और भी आगे जाने की चाह है, अनुभव है लेकिन गाइडलाइन नहीं है, उनके लिए। तो उनके लिए ये थोड़ा आसान रहेगा। जिस साधक को किसी अनुभवी साधक का हर रोज उपवास के दिनों में मार्गदर्शन लेने की सुविधा है, वो भी ये गाइडलाइन को एडॉप्ट कर सकते हैं। और जो ये Navratri के उपवास की सहाय से संपूर्ण सफाई चाहते हैं। दोस्तों, उपवास कोई कंपटीशन या हरीफाई नहीं होती है। सभी साधक मित्रों को अपने शरीर, अपनी कैपेसिटी और अपनी विवेक बुद्धि और अपने रोग या बीमारी या वो जो भी मेडिसिन ले रहे उसको समझ के ही करना चाहिए। मैं बोल रहा हूं तो करना चाहिए ऐसा नहीं है। अपनी कैपेसिटी और अपनी तजुर्बे को पहले ध्यान में रखना चाहिए। स्टेप बाय स्टेप आराम से शरीर की संपूर्ण मर्जी और इच्छा से ही आगे बढ़ना चाहिए। आगे मैं डेट वाइज आपको कंप्लीट गाइडलाइन दूंगा जो मैं फॉलो करता हूं। दोस्तों, मैं पांच साल से New Diet System से जुड़ा हुआ हूं और मैं कम से कम छह या आठ बार ये Navratri का उपवास कर चुका हूं। तो हर बार मैं अपनी कैपेसिटी थोड़ी बढ़ाता हूं, तो मेरा जो अनुभव होगा वही मैं आपको बताऊंगा। आपको उसमें आपके अनुभव से और आपकी कैपेसिटी के हिसाब से करना है। अभी कुछ स्टेप मैं बताऊंगा जो ये पंद्रह दिनों में कंपलसरी कॉमन है, मतलब ये तो आपको करने ही है। जो उपवास करे न करे वो अलग बात है, लेकिन अगर ये स्टेप करेंगे तो भी उनको बहुत सारा फायदा होगा। हर इंसान को Navratri के दिनों में बीस से तीस मिनट सन रेस यानी सूर्य प्रकाश, सनलाइट अपने शरीर को देने की जरूरत है। सबसे बेस्ट टाइम होता है सुबह का, जब सूर्य कोमल होता है, उसकी जो सनलाइट रहती है वो थोड़ी माइल्ड रहती है, तो उसका बेस्ट टाइम है। तो बीस से तीस मिनट सुबह को, या अगर सुबह को आपको कन्वीनियंट नहीं है तो शाम को, मतलब पूरे दिन में कम से कम आधे घंटे का सन बाथ लेना ही है Navratri के दिनों में। सन बाथ से आपको विटामिन डी का शरीर के अंदर बेनिफिट होगा, राइज होगा, इंटरनल क्लीनिंग में हेल्प होगा, और जितना हो सके उतना शरीर को खुला रखना है। मतलब जब सनबाथ आप ले रहे हो तो आपके शरीर को खुला रखना है, और सनबाथ के बाद स्नान करना है रगड़ रगड़ के। कोई रफ कपड़ा होता है या रफ क्लोथ होता है, उसको शरीर से घिस के शरीर के सारे पोर्स, शरीर के सारे छिद्र खोल देने हैं, ताकि शरीर में से जो टॉक्सिन्स निकलते हैं Navratri में, उसको निकलने का एक रास्ता खुल जाए, एक मार्ग खुल जाए। साबुन का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि वो, वो जो पोर्स है उसको भर देता है।
पहले सनबाथ लेके शरीर में पसीना आता है या टॉक्सिन आता है उसको निकालना है। बाद में सनबाथ के बाद वाटर स्नान, मतलब पानी का स्नान लेके और कपड़े से घिस के वो सारे पोर्स को खुला कर देना है, ताकि पूरी Navratri में शरीर में जैसे टॉक्सिन निकलते उनका रास्ता खुला रहे। तो एक शेड्यूल ऐसा रहेगा, उठने के बाद सबसे पहले नेचुरल टॉयलेट जाएगा आदमी, कुदरती शौच क्रिया, उसके बाद संजीवनी क्रिया यानी Enima लेना है, उसके बाद सन बाथ सूर्य स्नान, और उसके बाद पानी स्नान यानी वाटर बाथ। हो सके तो शाम को भी ये शेड्यूल फॉलो करना, अगर समय है तो सन बाथ, वाटर बाथ, बाद में शाम के खाने से पहले एक बार संजीवनी क्रिया या Enima. तो ये जो शेड्यूल है वो पूरी Navratri का कॉमन शेड्यूल है, मतलब 12 से 15 दिनों तक आपको ये तो करना ही है। उठ के नेचुरल टॉयलेट, उसके बाद Enima, उसके बाद सन बाथ और उसके बाद वाटर बाथ। अगर जो Navratri का उपवास सिर्फ फ्रूट पे करते हैं या फल पे करते हैं या फ्रूट juice पे करते हैं या नींबू पानी पे करते हैं, उनके लिए भी ये शेड्यूल करना है। और जो थोड़ा हायर स्टेप में जाएंगे, मतलब निर्जला करेंगे, Air Fasting करेंगे, वाटर फास्ट करेंगे, उनके लिए भी ये शेड्यूल है। मतलब ये शेड्यूल कॉमन रहेगा सनबाथ का और संजीवनी क्रिया का। पूरी Navratri संजीवनी क्रिया लेना ही है। एक बात हमेशा याद रखिए, Fasting without Enima, without Sanjivani kriya is a crime against Body. तो पूरी Navratri के दिन दोनों समय संजीवनी क्रिया करना ही है। संजीवनी क्रिया कैसे करना है वो समझने के लिए मेरी चैनल पे मेरा संजीवनी क्रिया का डिटेल्स वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उसकी मुलाकात लीजिए, उसको देखिए, समझिए और ये जरूर कीजिए। दोस्तों, हमारा Navratri करने का एकदम सही तरीके से करने का शेड्यूल कुछ इस तरह से होगा। 6 April यानी शनिवार को Chaitri Navratri का पहला दिन है और हमें ये Navratri की शुरुआत और तैयारी 2 दिन से पहले से करनी है, यानी 4th April और गुरुवार से कर देनी है। इसका मतलब ये हुआ कि 3 तारीख यानी बुधवार को NDS का नॉर्मल शेड्यूल फॉलो करना है। Fasting, green juice, natural food for lunch और शाम को हल्का पका हुआ भोजन, जिसमें 60% वेजिटेबल और 30 टू 40% ग्रेन्स, पल्स, सीरियल्स वाला। मेरा इसके पहले का जो वीडियो था पार्ट 16 का, जिसमें मैंने बताया था ऐसा डिनर लेना है, और जो आपकी मर्जी हो वो भी ले सकते हो, क्योंकि बाद में आपको 15 दिनों की Navratri की तपस्या करनी है। पहला दिन 4th April गुरुवार, Navratri शुरू करने का पहला दिन, इस दिन सुबह 10 घंटे का Fasting करेंगे। नॉर्मल हम 8 घंटे का करते हैं, थोड़ा बढ़ाएंगे 2 घंटा, और करीबन 2 बजे हम ग्रीन juice पिएंगे। ग्रीन juice कैसे बनाना है उसकी रेसिपी इसी चैनल पे मेरे 3 वीडियो है, उसमें देख लेना। 4 से 5 बजे 2 या 3 वेजिटेबल का सलाद लेना, साथ में ग्रीन चटनी लेना। 6 या 7 बजे कोई भी सीजनल फ्रूट्स या फ्रूट juice या फ्रूट स्मूदी, और अगर इच्छा हो तो रात्रि के भोजन में वेजिटेबल सलाद या मनपसंद फ्रूट भी ले सकते हो। मतलब 4 April गुरुवार का पूरा दिन नेचुरल फूड लेना है, बॉडी को तैयार करना है, गियर अप करना है Navratri के उपवास के लिए। Navratri के अगला दिन 5 April फ्राइडे, इस दिन भी सेम 4 April जैसा ही 8 से 10 घंटे का Fasting करना है। उसके बाद ग्रीन juice लेना है और फिर पूरा दिन डिफरेंट फ्रूट juice ले सकते हो, आपकी खुद की इच्छा और आपकी खुद की बॉडी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। For example orange juice, pineapple juice, grape juice, pomegranate juice रात्रि के 8 से 9 बजे तक, उसके बाद न ले तो ज्यादा अच्छा है। अगर चाहो तो ये फ्रूट भी खा सकते हो जो मैंने juice बोले वो। मतलब Navratri शुरू करने के पहले 2 दिन हमें नेचुरल फूड लेके बॉडी को Navratri के लिए तैयार कर देना है, गियर अप कर देना है, चार्ज कर देना है। अब शुरू होगी Navratri, पहला दिन Navratri का 6 April सैटरडे। इस दिन को मैं juice fast बोलता हूं। इसमें 2 चॉइस रहती है। जो Navratri धार्मिक भावना से करना चाहता है, माताजी की आराधना के इच्छा से करना चाहता है, वो ग्रीन juice नहीं ले सकते। और जो शरीर की सफाई हेतु ये उपवास कर रहे, वो इन 9 दिनों में जब मैं बताऊंगा उस हिसाब से ग्रीन juice का उपयोग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। दोस्तों, Navratri के पहले 2 दिनों में हमने शरीर को juice fast करने हेतु तैयार कर दिया है, क्योंकि हमने 2 दिन कोई भी पका हुआ भोजन, ग्रेन्स, सीरियल, अनाज, धान्य, पल्स ऐसा कुछ लिया नहीं है, तो बॉडी बिल्कुल तैयार हो गया है juice fast करने के लिए। और हमने ये 2 दिनों में सनबाथ और Enima भी लेना चालू कर दिया है, तो शरीर से टॉक्सिन्स और गंदगी का जो डाइल्यूशन करना रहता है वो भी चालू हो गया है। तो हम Navratri का पहला दिन juice fast से शुरू करेंगे। मेरे अनुभव से Chaitri Navratri का पहला दिन juice fast या एकाहार से सर्वोत्तम रहता है। अभी ग्रेप्स का सीजन चल रहा है, काली और हरी दोनों द्राक्ष उपलब्ध है हमारे सूरत में। तो 6 April का पूरा दिन, शनिवार का पूरा दिन सिर्फ ग्रेप juice पे रहना है, एकदम सही रहेगा। पहले 8 घंटे का उपवास, फिर पूरा दिन ग्रेप juice जब मन करे तब। जिन्हें मर्जी ना हो तो पूरा दिन द्राक्ष भी खा सकते हैं या अन्य कोई फल का juice भी ले सकते हैं और ग्रीन juice का प्रयोग भी कर सकते हैं। इस तरह से पहला दिन पूरा हुआ। 7 April Sunday, second day of Navratri.
ये दिन भी पूरी तरह से 6 April की तरह ही, यानी अगले दिन की तरह ही juice fast पे या ग्रेप्स ईटिंग पे या ग्रेप्स प्लस ग्रीन juice के हिसाब से ही चलाना है। मेरे हिसाब से पहले दो दिनों में सिर्फ ग्रेप juice पूरा दिन लेना ज्यादा इफेक्टिव और सही रहता है। अगर आप मेरी चैनल पे हो तो आपने देखा होगा how to do grape juice fast का मेरा वीडियो, उसमें भी इसका पूरा रेफरेंस मैंने समझाया हुआ है। तो Navratri का पहला दो दिन juice fast रहेगा। 8 April Monday, third day of Navratri. Navratri का तीसरा दिन पुल का काम करता है, एक ब्रिज का काम करता है। हमने आगे को जो आने वाली Navratri है उस दिनों से जोड़ने का काम करता है। मेरे हिसाब से तीसरा दिन बहुत महत्वपूर्ण है। हो सके तो जॉब या कार्य से इस दिन छुट्टी ले ले तो ज्यादा सही रहेगा। दो दिन juice fast और Enima के बाद ये दिन क्रेविंग्स यानी बहुत लोगों को खाने का मन होता है। जो अनुभवी है वो समझ जाएंगे कि संसार का लालच हमें इस पुल से गिराने का काम करने वाले। तो परिवार के साथ रहिए, प्रभु का नाम लीजिए, मन को अन्य कार्य में व्यस्त रखिए। अगर ये दिन निकल गया तो आगे का सफर बहुत आसान रहेगा। ये दिन हमें juice fast तो करना है, लेकिन सिर्फ आधा दिन करना है और juice का क्वांटिटी कम कर देना है। शाम को हमें नींबू पानी लेना है, हो सके तो जितनी जरूरत हो उतना ही juice और उतना ही नींबू पानी लेना है, ज्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना है, ताकि शरीर स्टेप वाइज डाइजेशन की प्रक्रिया को स्लोली आराम ले सके और प्राण शक्ति और Vital power अपना कार्य इस दिन से शुरू कर सके। ये दिन निकल गया तो आगे का सफर फिर एकदम आसान रहेगा और तंदुरुस्ती से भरा रहेगा। 9th April Tuesday, fourth day of Navratri. ये दिन सफाई का दिन है, अंदरूनी गंदगी निकालने का दिन है। मैंने और मेरे परिवार ने जितनी भी Navratri की उसमें फोर्थ डे या फिफ्थ डे शरीर में से इतना काला मल, पुराना मल, बदबूदार मल Sanjivani kriya करने के बाद निकलता है कि आगे की Navratri continue करने की मन को और शरीर को सौ टका इच्छा हो जाती है। शरीर और मन साथ में जुड़ जाता है। चमत्कार ये होता है कि एक बार ये गंदगी शरीर से बाहर निकली तो भूख और प्यास दोनों अपने आप गायब हो जाते हैं और शरीर अपने आप वाटर फास्ट या निर्जल उपवास के लिए राजी हो जाता है। Navratri का चौथा दिन मैं सिर्फ न पसंद करता हूं, पूरा दिन नींबू पानी पे शरीर जब मांगे जितना मांगे उतना देता हूं और दो समय Sanjivani kriya। कोई भी फ्रूट juice नहीं लेना है इस दिन, सिर्फ नींबू पानी लेना है। चौथा दिन सिर्फ नींबू पानी लेना है ताकि सफाई में वो बहुत सहाय करे। नींबू बेस्ट डिटॉक्सीफायर है तो शरीर में क्लींजिंग का काम करेगा। जरूर लगे तो नींबू पानी में एक चम्मच शहद या हनी भी डाल सकते हो। तो इस तरह से अपना चौथा दिन कंप्लीट हो गया। 10th April Wednesday fifth day and eleventh April Thursday sixth day.
नींबू पानी के उपवास के बाद हमेशा मैं ये दो दिनों या तीन दिनों जितना मेरा शरीर मुझे साथ दे सके उतना निर्जल यानी एयर फास्ट उपवास करना पसंद करता हूं। आपकी जो कैपेसिटी हो उस हिसाब से, ऐसा नहीं है कि जो मैं बोलूं वैसा करो, लेकिन अगर आपने फोर्थ डे को नींबू पानी उपवास किया है तो फिफ्थ डे और सिक्स्थ डे को निर्जल उपवास या एयर फास्ट करना आसान रहता है। जो जिसकी कैपेसिटी, एक दिन भी कर सकता है, आधा दिन भी कर सकता है, डेढ़ दिन भी कर सकता है, कोई ऐसा फिक्स नियम नहीं है। आपका शरीर का जो कैपेसिटी हो उस हिसाब से फिफ्थ डे और सिक्स्थ डे को निर्जल उपवास करना चाहिए। ये मेरी समझ और मेरी कैपेसिटी है। अगर आपको ये मुश्किल लगे तो आधा दिन निर्जल और बाकी का आधा दिन नींबू पानी या नींबू सेहत पानी ऐसे भी कंटिन्यू कर सकते हो, या आधा दिन पानी पे भी कर सकते हो। आधा दिन का निर्जल उपवास आसान होता है तो वो आप आसानी से कर पाओगे, जिसकी जैसी समझ और अनुभव। जिसका अनुभव ज्यादा है वो दो या तीन दिन तक भी लंबा उपवास निर्जल पे कर सकते हैं। ये दो दिनों में या निर्जल या नींबू पानी के या सिर्फ पानी पे रहना है और दो समय Sanjivani kriya करना है। इससे बड़ी आंत में छुपी सालों की गंदगी बाहर निकालनी है। Navratri का मध्य भाग यानी फिफ्थ डे और सिक्स्थ डे करने का मेरे अनुभव से सबसे बेस्ट तरीका है। मतलब Navratri का मध्य भाग फिफ्थ डे और सिक्स्थ डे अगर आप निर्जल उपवास कर सको या आधा निर्जल और आधा नींबू पानी पे कर सको तो बेस्ट रहेगा। और जो Navratri करने की फलश्रुति है वो भी आपको फिफ्थ और सिक्स्थ डे में ही मिलेंगी। Seventh day twelfth April Friday, ये दिन पुनर्स्थापन का दिन है। करने वाले तो नौ दिन भी नींबू पानी या सिर्फ पानी पे रह के भी करते हैं, लेकिन मैं आपको एकदम प्रैक्टिकल और आसान तरीका बता रहा हूं। जो Navratri के सेवन डे हमने एयर फास्ट और water फास्ट से नॉर्मल रूटीन पे जोड़ने का काम आसानी से कर सकेंगे। अगर आपने इसके अगले दिन शाम को नींबू पानी पिया है तो आज दोपहर को आप ग्रीन juice या ग्रेप juice ले सकते हो। अगर आपने इसके अगले दिन शाम को निर्जल उपवास यानी एयर फास्ट किया है तो सुबह पहले आपको ये उपवास खोलना पड़ेगा नींबू पानी से। दो सौ या तीन सौ एम एल नींबू पानी से चम्मच की मदद से पंद्रह से बीस मिनट में आराम से पी के आप ये उपवास खोल सकते हो, सेवंथ डे वाला। तो इसके बाद दो या तीन घंटे बाद आप पाँच सौ एम एल ग्रीन juice पतला और फिल्टर किया हुआ ले सकते हो या फिर ग्रेप juice भी ले सकते हो। मेरे अनुभव से ग्रेप juice ज्यादा सही रहता है। ये पूरा दिन जब मर्जी करे आप ग्रेप juice या उसके बाद अन्य कोई फ्रूट का juice भी ले सकते हो। ये दिन भी juice fast का दिन रहेगा।
मतलब सेवंथ डे आपको वापिस नॉर्मल शेड्यूल से जोड़ने का कार्य करेगा, आपका उपवास खोल के नॉर्मल डे में लाने का काम करेगा। अभी आ जाते हैं एट्थ डे पर, तेरह अप्रैल सैटरडे एट्थ डे। ये दिन को मैं फ्रूट डे कहता हूं। जिस तरह हमने Navratri की शुरुआत की उसी तरह हमें उसका अंत भी करना है। मतलब जिस तरह से हम आगे बढ़े उसी तरह से हमें पीछे भी जाना है। Slow and steady wins the race. कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। हमने अगले दो दिन juice किए हैं, juice फास्ट लिए है और juice किया हुआ है, तो आज शरीर को फ्रूट से भरने की या देने की बारी है। juice फ्रूट जैसे कि वाटरमेलन, पाइनएप्पल, ग्रेप्स, जिसमें juice ज्यादा रहते हैं, पपीता जो अवेलेबल हो उसे ही पूरा दिन आप खा सकते हो। आठ घंटे का फास्ट, बाद में अगर चाहो तो ग्रीन juice या ग्रेप juice, और पूरा दिन मन चाहे फ्रूट खाना। लेकिन इस दिन फ्रूट्स की क्वांटिटी कम लेना है, आपको फुल स्टमक फ्रूट नहीं खाना है, क्योंकि आपने अगले सात दिन सिर्फ juice लिया हुआ है, आप पहले, पहली बार आप फ्रूट्स ले रहे हो तो उसका क्वांटिटी कम रखना है, तो थोड़ा आसान रहेगा आगे का सफर। तो ऐसे ही एट्थ डे फ्रूट डे से कंप्लीट करना है। अब आ जाते हैं Navratri का आखिरी दिन यानी ninth day, fourteen April Sunday. ये दिन भी अगले दिन जैसा ही है, फ्रूट डे ही है। फर्क सिर्फ इतना है कि हमें खाने की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ानी है। एट्थ डे में जो हमने लिमिटेड क्वांटिटी में फ्रूट्स खाए थे, आज Navratri के लास्ट दिन सेलिब्रेशन दिन है, तो हमें ये फ्रूट्स खाने की क्वांटिटी बढ़ानी है ताकि आसानी से हम नॉर्मल खाने की ओर जा सके। तो इस तरह से 14 April संडे को हमारी Navratri कंप्लीट हो जाएगी, जिसमें हमने juice फास्ट भी किया, लेमन water का फास्ट भी किया, निर्जल उपवास भी किया और फ्रूट पे उपवास भी किया। अब बारी आती है Navratri से बाहर आने की और नॉर्मल जिंदगी की ओर जुड़ने की। 15 April Monday, first day after Navratri. दोस्तों, Navratri पूरी करने के बाद के तीन दिन हमारी कसौटी के होते हैं। बहुत सारे साधक ये तीन दिनों में गलती कर बैठते हैं और फिर पूरी तपस्या पे पानी फेर देते हैं। दोस्तों, उपवास करना तो आसान है, लेकिन छोड़ना कठिन है और बहुत बुद्धिमानी का कार्य है। जैसे ही मन को मालूम पड़ा कि Navratri खत्म हुई, तो आध्यात्मिकता और धार्मिक भाव से जुड़ा हुआ मन एकदम आजाद हो जाता है और फिर वही गल कर, गलती कर बैठता है जो हमें नहीं करनी है। वो पके हुए खाने की ओर टूट पड़ता है जो हमें बिल्कुल भी नहीं करनी है। एकदम स्टेप वाइज प्यार से हमें नॉर्मल खाना, cook food, grains, cereal, pulse की ओर जाना है, कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी है। तो इस दिन यानी 15 अप्रैल कि दोपहर तक हमें उपवास करना है, Fasting रखना है। 12 बजे 2 या 3 सब्जी का वेजिटेबल सूप बनाना है, ज्यादा उबालना नहीं है। हल्का गर-, गर्म वेजिटेबल का सूप, एक कटोरी दो कटोरी जो आपको पसंद हो वेजिटेबल का सूप बना के उसको पीना है, आराम से पीना है, स्टेप बाय स्टेप पीना है, कोई जल्दबाजी नहीं करना है। इसके 2 या 3 घंटे बाद एक स्पेशल फ्लशिंग सब्जी, सफाई कारक सब्जी बनानी है। आदरणीय श्री बीबी चौहान की किताब नई भोजन प्रथा के पेज नंबर 98 पे इसका बहुत ही सुंदर वर्णन किया हुआ है। यह सब्जी स्पेशल उपवास को छोड़ने के लिए बनाई जाती है। इसमें पालक यानी स्पिनिच, पंपकिन यानी कोला और दूधी यानी लौकी को हल्के ऑयल में पकाया जाता है और फिर बनाया जाता है। थोड़े बहुत मसाले भी डालते हैं और इसके साथ आप टोमेटो और ककुम्बर भी खा सकते हो। तो ये सब्जी आप सा-, सिक्सटी टू एटी परसेंट पेट भर के खा सकते हो। ये खाने के 2 या 4 घंटे में आपको नेचुरल टॉयलेट आएगा और पेट एकदम साफ हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो संजीवनी क्रिया कंपलसरी कर ले और पेट की पूरी सफाई कर दे। इस दिन शाम को आपको वेजिटेबल सलाद खाना है। तो इस तरह से Navratri के बाद का पहला दिन बहुत ही आनंद से और आराम से पसार हो जाएगा बिना किसी समस्या के। अब आ जाते हैं 16th April Tuesday, second day after completing Navratri. इस दिन हमको 8 घंटे का Fasting करना है। उसके बाद ग्रीन juice लेना है और पूरा दिन फ्रूट्स एंड वेजिटेबल सलाद खाना है। शाम को कम मात्रा में 50% कैपेसिटी ऑफ स्टमक, 70 टू 80% वेजिटेबल्स और 20 टू 30% का रेशियो में राइस और दाल वाली वेजिटेबल खिचड़ी बना के खानी है। लगभग 8 बजे से पहले आपको ये खाना खा लेना है और फिर 1-2 घंटा बैठना है, सो जाना तुरंत नहीं है, बैठना है ताकि आपको थोड़ा अच्छा महसूस हो और आपको आइडिया आए कि कैसे डाइजेशन हो रहा है। Third day after Navratri, 17th April, Wednesday. इस दिन ये हमारा आखिरी दिन है, जो मैंने 15 दिन का आपको शेड्यूल बताया उसका आखिरी दिन है, तो महत्वपूर्ण दिन है। इस दिन के बाद आप अपनी नॉर्मल लाइफ में जुड़ सकते हो। इस दिन 8 आवर्स का Fasting करना है, ग्रीन juice लेना है, दोपहर के खाने में फ्रूट्स एंड सलाड्स और जो भी हम नॉर्मल NDS खाना खाते हैं वो लेना है। शाम को 5 बजे कोकोनट मिल्क और चीकू की स्मूदी लेना है एनर्जी के लिए। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरी चैनल पे मैंने डिस्क्राइब की हुई है, वो आप वीडियो आप देख सकते हो, इसी चैनल पे मिल जाएगा आपको कोकोनट मिल्क एंड चीकू की स्मूदी। और शाम को कोई भी एक वेजिटेबल का और साथ में थोड़ी राइस दाल की बनी हुई खिचड़ी ले सकते हो, मतलब पकी हुई सब्जी और छोटी खिचड़ी, मतलब जिसमें राइस दाल का बनाते ऐसे, या वेजिटेबल पुलाव भी ले सकते हो, जितना चाहो उतना। इस दिन रोटी नहीं खानी है, मतलब तीसरे दिन भी रोटी नहीं खानी है।
तो इस तरह से हमारा 15 दिन खत्म हो गया। अब आ जाते हैं 15 दिन के बाद सोलहवां दिन, अट्ठाईस April, 18 April, थर्सडे। इस दिन हमारी 15 दिन की Navratri की साधना संपूर्ण हुई और हमें नॉर्मल NDS शेड्यूल फॉलो कर सकते हैं। शाम को नॉर्मल कुक फूड खा सकते हैं और वेजिटेबल सूप्स और अन्य इत्यादि भी ले सकते हैं। तो इस दिन से हम बहुत आसानी से नॉर्मल शेड्यूल की ओर मुड़ सकते हैं। दोस्तों, ये 15 दिन का शेड्यूल फॉलो करके किसी भी इंसान की अंदरूनी सफाई संपूर्ण हो जाएगी। मन की सफाई भी सात्विक आहार, सुमिरन और ध्यान से हो जाएगी और आने वाला पूरा साल तंदुरुस्ती से भरा रहेगा। ये एकदम आजमाया हुआ और लाखों लोगों ने इसका फायदा उठा हुआ मार्ग है। आप चौहान साहब की किताब में भी ये पूरा पढ़ सकते हो। आशा रखता हूं इससे जितना भी आप कर सको उतना जरूर कीजिए। कुछ नहीं तो ये Navratri सिर्फ फ्रूट पे उपवास कीजिए। अगर ये भी नहीं होता है तो Navratri के पहले 3 या 4 दिन पके हुए भोजन का संपूर्ण त्याग करके उस तरह से भी Navratri कर सकते हो। दूध और दूध के तमाम उत्पादन, इन दोनों का संपूर्ण त्याग करना जरूरी है। शरीर से जुड़िए, मन से जुड़िए, परमात्मा से जुड़िए, ब्रह्मांड से जुड़िए। आप सभी साधक मित्रों को सूरत से PRATIK VYAS की Navratri की उपवास की ढेर सारी शुभकामनाएं, बहुत सारा प्यार। और हाँ, पूरी Navratri विदाउट फेल Sanjivani kriya करनी है। हमेशा याद रखिए, fasting without enema is a crime against body. Wish you all happy Navratri fasting.